Hi friends, welcome to my channel Aditi's kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं आटे से बिस्किट। आटे से खस्ता बिस्किट बनाने के लिए हमें चाहिए घी, नारियल का बुरादा, चीनी पीसी हुई और दो कटोरी आटा। सौंफ हल्का कूटा हुआ, इसको दरदरा कूट लीजिएगा। इलायची को भी दरदरा कूट लीजिएगा। अब एक कोई बर्तन ले लीजिए बड़ा, उसमें हम इसको चीनी पहले सबसे पहले घी डालेंगे। घी मेल्ट हुआ होना चाहिए फ्रेंड्स और ठंडा होना चाहिए, गर्म बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अब इसमें ऐड करेंगे चीनी। चीनी को पीस लीजिए। अगर चीनी आपके पास पीसी हुई है तो ठीक है, नहीं है तो आप उसको मिक्सी में एक बार चला लीजिए, वो बिल्कुल ही पाउडर बन जाएगा। यहाँ पे मैंने नारियल का बुरादा लिया है। आप नारियल को भी घर में भी पीस के इस तरीके से बुरादा बना सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। और इसमें कुटी हुई इलायची, कुटी हुई सौंफ, मैंने दोनों चीज़ को दरदरा ही कूटा है, बिल्कुल ही फाइन नहीं कूट, इसका पाउडर बनाया है, बिल्कुल दरदरा कूटा है इसको हल्के से। और इसका मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसको, बिल्कुल भी लम्स ना रहे, इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। जब तक इसमें लम्स ना पड़े तब तक अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए, बिल्कुल भी इसमें लम्स ना रहे तब तक इसको मिक्स करते रहिए। जब पूरी तरीके से लम्स निकल जाएंगे तो ये बिल्कुल ही सॉफ्ट तरीके से हो जाएगा। देखिए इस तरीके से ये बन जाएगा। अब इसमें हम आटा ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पहले सबसे पहले एक बाउल आटा लिया है, इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। आटे को थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे फ्रेंड्स, इससे लम्स नहीं बनेंगे और मिक्स अच्छे से हो जाएंगे। मिक्सिंग के लिए आप प्रेफर कीजिए कि आप बड़ा बर्तन ही लें जिससे अच्छे से मिक्स हो जाए और आपको मिक्स करने में आसानी हो। अब मैं आधा कटोरी आटा और डालूंगी इसमें और इसको मिक्स करूंगी। थोड़ा थोड़ा करके आटा मिक्स कीजिएगा जैसे मैं कर रही हूँ।
अब मैं आधा कटोरी आटा और डाल लूँगी और फिर मैं इसको अपने हाथों से मिक्स करूँगी। अब इसे आप अपने हाथों से मिक्स कीजिएगा अच्छे से, जब तक इसमें मोइन अच्छे से ना लग जाए, इसको मिक्स कर दीजिएगा। इस तरीके से ये इकट्ठा हो जाएगा। इसे इस तरीके से मसल मसल के मिक्स कीजिएगा, बिल्कुल भी इसमें गांठ ना पड़े। देखिए इस तरीके से इकट्ठा हो जाएगा। और इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक डो तैयार कर लेंगे। जैसे हम रोटियों के लिए आटा गूंथते हैं, वैसे बिल्कुल हम इसका आटा गूंथ लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे फ्रेंड्स, और इसको अच्छे से मसल मसल के इसका आटा लगा लेंगे। एकदम सॉफ्ट आटा हो जाएगा बिना किसी गांठ के। देखिए फ्रेंड्स, ये इकट्ठा होना शुरू हो गया है, तेल घी छोड़ दिया है पूरी तरीके से, यानी अब इसमें पानी बिल्कुल मत डालिएगा और इसे अच्छे से मसलिएगा और इसको इस तरीके से हम इसका एक डो तैयार कर लेंगे। जब तक ये इकट्ठा ना हो जाए इस तरीके से इसको मसलते रहिएगा। देखिए इस तरीके से बिल्कुल भी इसमें गांठें नहीं रहेंगी, बिल्कुल ही सॉफ्ट डो तैयार हो गया है। अब इसका हम एक पेड़ा बना लेंगे। इस तरीके से मैं हाथ पे मसल के इसको पहले लोई बना लूँगी, फिर इसको मैं पेड़े का शेप दे दूँगी। इस तरीके से फोक की हेल्प से इसमें एक डिज़ाइन बना लेंगे प्रेस करके। देखिए कुछ इस तरीके से इसके डिज़ाइन बन जाएँगे। इस तरीके से मैं बाकी भी बना लूँगी। एक साथ सारे पेड़े बना लीजिएगा और उसके बाद फिर इस तरीके से इसको हथेली से दबा के इस पर शेप दे दीजिएगा फोक की मदद से। देखिए इस तरीके से, इस तरीके से ये शेप बन जाएगा और हमारे आटे की बिस्किट पे डिज़ाइन भी बन जाएँगी।
अगर फ्रेंड्स आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस आपको आसानी से मिल सकें। इस तरीके से मैं इसको तल लूँगी। धीमी आंच पे इसको तलेंगे फ्रेंड्स, बिल्कुल ही। इसको दो से तीन बार पलट के दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक तल लीजिएगा। धीमी आंच पे तलने का फ़ायदा ये होता है फ्रेंड्स कि हमारी बिस्किट अंदर तक पक जाएगी और एकदम खस्ता करारी कुरकुरी बिस्किट बनेगी। मेरी आगे आने वाली वीडियोस को जल्दी प्राप्त करने के लिए आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। एक बार और पलट लीजिए इसको। अब ये फ्रेंड्स हमारी बिस्किट तैयार होने जा रही है और ये अब, अब नहीं टूटेगी। अब इसको आप पलटिएगा तो अब ये नहीं टूटेगी, ये सॉफ्ट नहीं रहेगी, ये धीरे धीरे कड़क खस्ती होने शुरू हो जाएगी। ठंडा होने के बाद ये पूरी तरीके से खस्ता हो जाएगा। एक बार और पलट लीजिए इसको। बस अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में।
इस तरीके से आप इसको निकाल लीजिए और बाकी भी मैं इस तरीके से तल लूँगी। ऐसी सिंपल रेसिपी रेसिपी के लिए do like, share and subscribe my channel. बाकियों को भी मैं तल लूँगी और निकाल इसको फ्रेंड्स जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाए तब इसको आप किसी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके आप इसे रख सकते हैं आराम से। ये बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होगा, ये खस्ता कुरकुरी करारी आपकी घर में आटे से बिस्किट तैयार हो जाएगी। मैंने बाकियों को भी तल लिया है इस तरीके से। अब इसकी प्लेटिंग करते हैं। देखिए कितनी खस्ता बन रही है।